अभी देखते हैं क्या क्या है, जैसे relation and functions for 12, क्या क्या देखे थे, set, already class 11th में set हम लोग पढ़ चुके थे, Cartesian product of set यह भी देख चुके थे, domain क्या होता है, range क्या होता है, relation क्या होते हैं, types of relation क्या होते हैं, function क्या होते हैं, and types of functions क्या हैं, यह सारे टॉपिक्स अल्रेडी हम लोग पढ़ चुके हैं फिर भी यहां पर हम लोग एक अच्छे वे में एक अच्छे लॉजिक एक अच्छे ग्रेट कॉंसेप्स के साथ हम लोगों यहां पर मूव करेंगे सो गाइस देख लेते हैं बस सेट सेट क्या था अभी इसको भूल जाओ सेट इसके बारे में आप आले देखते हैं कि सेट है क्या मैं आपको सीधी बासा हम बताने ही कोजिस करूँगा इस सेट जैसे कि जो भी बच्छे गवर्मेंट इग्जाम्स के लिए जेनरल कंपरिशन क के लिए तैयारी करते हैं तो उसमें आप लोग जरूर सुना होगा कि चलो आज हम लोग सेट मारते हैं आज इसका सेट देना है होता है तो वो सेट क्या होता है कभी इस पर गौर किये हैं आप कि चलो आज हम लोग सेट करते हैं दस सेट का यह पूरा बूख है इसमें दस से दिये हुए है तो यह sate है क्या वही sate यहां भी है जो हम लोग उस sate की बात कर रहे है कि चलो आज हम लोग sate देखते है sate को solve किया जा और यहां जो हम लोग sate पढ़ रहे है दोनों same ही है तो जैसा कि हम लोग class element में पढ़े थे सेट क्या था well defined collection of an object means object पहले तो object देखते थे कि object क्या होते थे तो मैं आपको यह बता दूँ कि object क्या होते थे जो भी set दिया हो रहता था जैसे set a is equal to something a one two three four five ऐसे रहा तो जो भी element set a के अंदर जो भी element रहते थे न उसे हम लोग वो भी करले ब्रैकेट में लिखा जाता था उसे हम लोग object बोलते थे set क्या होता था well defined collection of an object में इस एक well defined है उन सारे collections collect किये गए objects को जो की well defined है वही मेरा set होता था और इस set की बात करें तो यह भी set वही है जैसे अगर general competitions में रहते है reasoning हो गया है maths हो गया these travel Kathoma and Surdiche Perivan जीके hara Glass हो गया है यह सारे रहते हैं तो यह तो broad है ना आवरीजन में बहुत सारे chapters है है aptitude में बहुत सारे chapters हैं जीके में बहुत सारे chapters है बट यह जो stay month लिए उसमें यह रहता क्या है कि मानकर चलो कि मैंने 20 questions क्idgn questions का सेट लिया या hundred questions का सेट लिया तो वह एक well defined इसलिए मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि बहुत जादा important है जो कि exam purpose के लिए काफी जादा important है इसलिए हम लोग उसे सेट में रखे हैं हमेशा जो questions पूछे जाते हैं ना उसी को यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया है एड किया हूँ यहाँ पर तो क्या बन गए सेट बन गए मिस्ट तरह से well defined हुए ठीक है तो यही चीज़ यहाँ पर है सेट क्या होता था well defined collection of an object देखलो आप well defined collection of an object and sets are used to define the concepts of relation and functions यह भी था कि जो set होता था used किसली होता था define करने के लिए कि relations and functions का concept क्या है ठीक है it is usually denoted by capital letters yes a is equal to something b is equal to something जो सेटम हम लोग लिखते थे क्या होता था denoted by capital letters remind करा रहा हूं आपको अच्छे तरीके से सीखेंगा यार ऐसा मतलब जल्दी वाजे नहीं है कि हम लोग जल्दी जल्दी में relation पढ़ लिए और काम कदम वह नहीं करने वाले हैं मैं आपको स्टार्टिंग से में बता रहा हूं कि मैं जो पढ़ा रहा हूं वह थोड़ा different type का पढ़ना चाहिए आपको खुद से एक ऐसा लगे कि नहीं relation and functions मेरा complete है और जब भी से related कोई भी questions आएंगे ना मैं guarantee देता हूं कि 100% वह solve होगा बस धंग से पढ़ना है ठीक है जैसे मैं बता रहा हूं से follow करवा आप लोग तो क्या क्या देखी set क्या था well defined collection of an object yes sets are used to define the concepts of relation and functions yes यह भी सही है it is usually denoted by capital letters already सही है the element of sets are represented by small letter यह काफी जायदा important था देख लो आप जैसे set a is equal to हम लोग क्या लिखते थे a b c d e ऐसे ही लिखते थे न तो यहाँ पर क्या होता था यह जो set है उसे हम लोग क्या always capital letter में लिखते हैं always कुछ भी लिखो z लिखो x लिखो b लिखो c लिखो कुछ भी हो set हमेशा क्या होंगे always in capital letters होंगे and यह सारे जो होते हैं यह क्या कहलाते थे objects कहलाते थे इन सारे जो elements हैं इसको हम लोग क्या बोलते थे objects और यही जो elements है न यह क्या होंगे यहाँ पर क्या लिखा था small letter देख लो the elements of sets are represented by small letter तो यह जो सारे elements है यह सारे क्या होंगे small letter जैसे a हो गया b हो गया c हो गया d हो गया और e हो गया अगर कहीं पर भी ऐसा लिखा हुआ set a is equal to a b c और d तो यह set मेरा क्या है wrong है यह नहीं हो सकता set क्यूं क्यूं क्यूंकि देखो यहाँ small है यहाँ small है यहाँ small है बट यहाँ पर क्या हो गया capital हो गया तो capital हो ही नहीं सकते सारे elements क्या होंगे small letter में represent होंगे ठीक है यह समझ में आ रहा set के अंदर जितने भी elements होते हैं वो always small letter में लिखे जाते हैं ठीक है तो यह इसका उम्मीन था उसके बाद क्या है every collection is not set but every set is a collection yes सारे collection set नहीं हो सकते बात को गौर से समझना सारे के सारे collection set नहीं हो सकते लेकिन हाँ जो set है ना वो तो collection है सारे set एक तरह से collection है ठीक है next अब एक छोटा से example देख लेज़ा set of all natural number जिसे हम लोग n से रिप्रेजेंट करते हैं वो क्या होगा one two three four five dot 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 कहां तक infinite तक जाएगा तो यह क्या है well defined है कि जब भी natural number की बात कहीं जाएगी तो n का value one से लेकर infinite तक होग यह तो well defined है ऐसा नहीं कि इसमें हम लोग minus ले लेंगे या कुछ और ले लेंगे या one by two ले लेंगे या कुछ और लेंगे 0.something no natural numbers बोला जा रहा है तो one two three four five six seven eight ऐसे जाएगा ठीक है अब यह भी चीज पढ़ चुके थे कि set जो होता है ना वो कोई matter नहीं करता है order और और एल क्योंकि यहां पर देखो डबल ओ था यह जो डबल ओ था रिपिटेशन नहीं होना चाहिए इसलिए हम लोग एक ही बार काउंट करेंगे ओ देखो और कोई यह ज़रूर नहीं है कि एस के बाद सी और ह है तो एस के बाद सी और होगा no c भी हो सकता पाले एस भी हो सकत कुछ भी हो सकता है रिपीटेशन मैटर नहीं करता है और भी मैटर नहीं करता है यह भी देख चुके हैं हम लोग ठीक है इसके बाद थोड़ा से और देख लेते हैं क्या पढ़ना है येस सेट जैसे कि सेट ए अगर दिया हुआ है गाईज फाइव एट जिरो शिक्स थी टू ए ये सारे एलिमेंट्स हैं सेट ए के तो बिलॉंग्स टू का तो कॉंडिशन हम लोग देख चुके थे कि जो भी एलिमेंट्स इसमें प्रजेंट होंगे अगर पूछा जाएगा फा ये सेट का एलिमेंट्स है तो ये टू है एट को हम लोग क्या बोल सकते हैं येस एट बिलॉंग्स टू ए ये भी सही है जीरो बिलॉंग्स टू ए सही है वन बिलॉंग्स टू ए ये क्या सही है वन बिलॉंग्स टू ए ये रॉंग है कभी नहीं हो सकता क्योंकि इसमें वन क यह भी नहीं हो सकता, means इसको लिखने का तरीका क्या हो जागा, a belongs to a, true है, one belongs to a wrong है, लेकिन हाँ, यह हम लोग बोल सकते हैं, one doesn't belong to a, four doesn't belong to a, यह भी बोल सकते हैं, ठीक है, तो belonging to का conditions तो आप देख लिए, कि जो भी elements present होंगे, उसे हम लोग बोलेंगे, belongs to set a, set b, जो भी हो द present होंगे, तो doesn't belong to, means belong to का sign देंगे, उसके बाद उसे cancel कर देंगे, यह क्या हो जागा, doesn't belong to, यह थे set, उसके बाद हम लोग ने क्या देखा था, method of representing a set, means set को represent करने के दो method थे, एक roaster form में, और एक set builder form में, ठीक है, set builder form को हम लोग property form method बोलते थे, and roaster form को हम लोग tabular form बोलते और यह भी देख चुके थे, कि जो roaster form होता था, उसमें क्या होता था, in case of roaster form, all the elements of a set are listed, and the elements are being separated by comma, सारे elements comma से separated होते थे, and curly brackets, जब भी ऐसे दिया हो, a is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, तो यह क्या होते था, roaster form होता था, लेकिन set builder form क्या होता था, वो अलग होते थे, x, such that x is equal to something, उस टाइप से लिखा जाता था, ठीक है, तो पहले roaster form में लोग देख लिए, कि roaster form में क्या होता है, कि जो elements of set होते थे, वो listed in क्या होते थे, commas and curly bracket, जैसे बोला जागा, the set of all even positive integers less than 7, even positive integers less than 7, तो क्या हो जागा, positive integers 1, 2, 3, 4, 5, 6 होंगे, लेकिन, even बोल रहा था, 2, 4, and 6 हो तो इसका answer क्या हो जागा यह, और यह representation क्या हुआ, roaster form में हुआ, set of all vowels of an alphabet, तो क्या हो जागा, A, E, I, O, U, यह क्या हो जागा, roaster form हो जागा, तो यह देख लिए थे, अब हम लोग next videos में इसके आगे, guys देखेंगे, तब देखेंगे, thank you, thank you so much, bye bye